Hello students, a very good morning to all of you. How are you all today? Welcome to our English class. Today, in our English grammar class, we are going to discuss our lesson pronouns. So, बटा कल हमने जो exercise की थी, तो उसके answers यहाँ पर हैं. So, complete the sentences using suitable subject and or object pronoun. तो आपको subject या फिर object pronoun को यहाँ पर fill करना ता. So, first अगर हम देखे हैं, तो Uncle Harry took me to the market. तो यहाँ पर हमने क्या किया है? Object pronoun हमें चाहिए था. तो हमने आई का, जो object case होता है, मी, उसको यहाँ पर लिखा है. एसके बाद second देखते हैं, जैमा विल रीच हैर सून. He is already on his way. अब हमें यह कैसे इपतासल है, यहाँ पर C आएगा या, ही आएगा. तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, on his way है. और he is हम किसके लिए उसकरते हैं? लड़के के लिए. तो यहाँ पर क्या आएगा? He आएगा. So he is already on his way. और हमें यहाँ पर subject चाहिए था, तो इसलिए हमने subjective pronoun he को यूज़ किया है. इसके बाद third देखते हैं, All my friends promised to come. कि सारे के सारे जो में friends हैं, उन्होंने उसकिया हैं आने के लिए. अब सारे friends हैं, तो friends जादा हैं, तो उनके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? एक से जादा है तो? Yes, plural form of pronoun यूज़ करेंगे, they. They will be here by 7 p.m. Fourth है, we were getting bored at home. So, Mark showed us some magic tricks. तो हम सब को दिखाई थी, एक से जादा हैं, तो जो हमारा यहां पर जो अब्जेक्टिव केस होगा, वी का, वो क्या होगा? Us. तो, Us some magic tricks. Fifth है, जुनेज is new to his school. He is from Afghanistan. तो he हमने यहां पर pronoun यूज़ किया है. अगला है, sixth. John has a dog. It is black. अब जब हम animals के लिए, birds के लिए यूज़ करते हैं, तो हम it का यूज़ करते हैं. बी देखते हैं, बीटा. Look at the underlined pronouns and write S for subject pronoun and O for object pronoun. तो जैसा कि हमने पढ़ा था, कि subject pronoun और object pronoun. So, first is, the teacher told them a story. अब यहां पर them आया हुआ है. यह हमारा object case में है. तो यहां पर object pronoun हम लिखे लिए है. So, इसमें आप यह चीज़ ध्यान रखेंगे, कि जब भी हमारा case यूज़ करते हैं, वो हमारा verb से पहले होगा, तो हमारा subject की case होता है. वर्ब के बाद होगा, तो objective case होगा. तो अगर हम, इसमें हम देखेंगे, तो हमारी verb क्या है? तोल्ड है. और यह जो them है, यह तोल्ड के बाद हम यूज़ कर रहे हैं, तो यह यहां पर objective case के रूप में यूज़ होगा. इसलिए परकासे second देखते हैं, तो यहां पर he जो है, यह हमारा, जो हमारी verb है, उसके पहले आया है, तो यहां पर यह subject case है. He is riding my bike. इसलिए हमने यहां पर subject case लिया है. थर्ड है, जो हमारी verb है, वर्ब से पहले हमारा pronoun है, और यह हमारा subjective case है. फोर्थ, यहां पर आप all लिखेंगे. फिफ्थ है, डे डिनोटेड देर ओल ट्वाइस एंड क्लोस. उन्होंने अपने पराणे क्लोस और क्लोस को दोनेट कर दिया. अब डोनेटिड वर्ब है हमारी, और यह जो हमारा pronoun आ रहा है, यह डोनेटिड से पहले आ रहा है. अगर आप देखेंगे, तो वर्ट के बाद में आया हुआ है, लेफ्ट जो हमारी वर्ड है, उसके बाद में आया है, तो बटा, आज का जो टोपिक हमारा है, पेल सम्बर 30 तु 31 में, सबसे पहले हम पढ़ते हैं, पजेशिव प्रोनौन्स को, सो पजेशिव प्रोनौन्स, त कि यह जो चीज है, यह किससे तालूग रखती है, यह किससे बिलॉंग करती है, read these sentences, pay attention to the functions of the highlighted pronouns, तो इन sentences को हम पढ़ेंगे, और जो highlighted pronouns हैं, इनको बड़े ध्यान से देखेंगे, all those books were hurts, अब यहाँ पे जो hurts वर्ड है, यह हमें दिखा रहा है कि जो books के belongingness है, वह किससे बिलॉंग करती है, इसी परकाश से, the pens are mine, अब यहाँ पर जो वर्ड माइन है, यह हमें बता रहा है कि जो pens है, वो किससे बिलॉंग करते हैं, next देखते हैं, the pencil is yours, ज़ पैंसिल है वो तुम्हारी है तो यूवर्स चूवर्स है यह हमें से पैंसिल के बारे मं बतारागे penisle किस से बिलौग कर रही है ऋप तो यह जो हमारे words है यह हमेरे तीनों worse जो है यह हमें बता रहे हैं कि कोई जो है किसे लॉंग कर रही हैं टे अर पर किसे बिलॉंग कर रही हैं यह ज़ीσα प्रोनॉंस और किसलों किसे ब्सक्राइब कर रह conflict धैं उसला कि बिलॉंग को process कौ अर्ड वह और इनकी हल्प से आपको यहां पर फिल इंदा ब्लैंक्स को भरना है माइन मेरा योवस तुन्हारा हिस उसका हर उसकी इट्स किसी भी एनिमल के लिए हम यूज करेंगे अवस हमारा देर्स उनका हुस किसका तो इसकी भी एनिमल के लिए है तो मेरे लिए क्या होगा माइन का हम यहां पर यूज करेंगे यहां पर यहां पर हर का यूज करेंगे तो आपर यहां पर हम देखेंगे अजर्ण पर करेंगे यहां पर हम देखेंगे तो इसकी भी एनिमल के लिए हम क्या यूज करेंगे यहां पर एक ही बच्चा है तो इसके लिए योवस यूज़ कर रहे हैं फिफ्थ है my sister and I have two pet turtle so my sister and I have two pet turtles the turtle are ours हमारे हैं क्योंकि मैं और मेरी sister दो हो गए इसलिए ours हम यह आपर यूज़ करेंगे अब हम देखते हैं difference between possessive pronoun and possessive adjective तो possessive pronoun क्या होता है जो आपका position दिखाए वो pronoun और adjective जो adjective हो और वो आपका position दिखाए किसी भी चीज़ के लेके तो वो आपका possessive adjective होता है so in sentences को हम पढ़ते हैं examples की सहता से समझते हैं कि difference क्या होता है so read this sentence the book is menu अब यहां पर अगर हम देखें menus तो menus यहां पर क्या है यह position दिखा रहा है कि यह जो book है menu से belong करता है if you want to replace the noun menu with a position pronoun we will write तो आगर हम इसको replace करते हैं pronoun से क्योंकि हमें पता है कि जो pronoun होता है वो noun की जगाँ पर आता है तो menu जब replace होगी pronoun से तो वो हमारा pronoun होगा और वो हमारा possessive pronoun होगा तो यह जो हर्स होगा यह हमारा possessive pronoun होगा हर्स इस a possessive pronoun हर्स यहां पर possessive pronoun है तो आगर हम थो possessive créam import है अगर हम ta possessive adjective यूज करना है तो possessive adjective के बारे में आपको पता है कि जो possessive acronym होता है वो noun से पहले आता है और वो noun को describe करता है वो describing word होता है जैसे यहां पर है this is her book अब यहां पर यह जो book है यह इसको describe कर रहा है कि वो book जो है उसके बारे में हमें कुछ और बता रहा है कि हर बुक तो वो बुक उसकी है नेक्स देखते हैं वी है यहाँ यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो हमने जो हर का यूज किया है वो डिस्क्राइब करने के लिए नाउन जो बुक है उसको डिस्क्राइब करने के लिए किया है हर is a possessive adjective in this case और इस case के अंदर हर जो है यह possessive adjective है सम possessive pronouns possessive pronouns क्या क्या होते हैं mine, his, hers, ours, theirs, yours, its और possessive adjectives क्या होते हैं my, his, her, our, their, your and its note, यहां पर एक important point है the term its without an apostrophe and his can be used either as possessive pronouns और possessive adjectives तो अगर हम देखेंगे तो यह जो हमारी terms है its और his यह हमारी दोनों रूप में इसी प्रकार से use हो सकती जहें now look at the underlined words write P for possessive pronouns A for possessive adjectives चलिए देखते हैं I am doing her work अब यहां पर देखें तो her work है यह हमारा work से पहले आया है तो यह हमारा क्या हुआ adjective हुआ जो हमें describe कर रहा है work के बारे में हमें कुछ additional information दे रहा है next देखते है is that bag yours is that bag yours अब यहां पर अगर हम देखें तो यह हमारा noun को describe noun से पहले नहीं आया है जबकि adjective हमारा noun से पहले आता तो yours क्या है यह हमारा यह हमारा yes हमारा यह pronoun है positive pronoun third देखते है the cat cleaned its fur अब यहां पर its fur है तो यह फर के बारे में हमें describe कर रहा है तो यहां पर यह हमारा adjective है fourth देखते है use हुआ है तो यह हमारा प्रोनाउन है यह हमारा प्रोनाउन इसके बद नेक्स देखते हैं these are my books, अब my books, अब books है, जो noun है, और my उसको describe कर रहा है, तो यह हमारा क्या हुआ, adjective हुआ, तो यह हमारा, presumptive adjective है, 7 देखते हैं, where did you keep your socks, कि आप अपने socks को कहां रखते हैं, तो your socks, अब again यहाँ पर अगर हम देखें, तो socks के बारे में, हमें describe word मिल रहा है soks हमारा noun है उसके बारे में हमें कुछ describe किया जा रहा है तो ये हमारा possessive adjective है next देखते हैं don't touch the sandwich it is his अब it is his अब अगर यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर जो his है ये किसी की जगह पर प्रियोग हुआ है तो जो noun है उसके जगह पर यहाँ पर use हो रहा है तो ये pronoun है ये हमारा possessive pronoun है इसी परकार से ninth this cartoon is mine अब mine जो है ये उस noun उनकी जगह पर मेरी जगह पर use हो रहा है तो ये यहाँ पर possessive pronoun है tenth आप रिंग यूर cartoon and keep it here अब योवर cartoon अब यहाँ पर भी जो cartoon है उसके बारे में describe किया जा रहा है उसके बारे में अर्थिरिक्त information दिये जा रही है तो ये हमारा क्या हुआ ये हमारी noun को describe कर रहा है तो हमारा describing word है ये हमारा adjective है possessive adjective है तो बेटा आप इन्हें कम्ट्रीट करेंगे thank you have a good day ahead